नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम एंड गाइज आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि आप लोग android फ़ोन से iphone में कॉन्टैक्ट्स को किस तरीके से सेंड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा दो बेस्ट तरीके जो काफ़ी ईजी हैं एंड आपको यहाँ पर किसी भी जीमेल की रिक्वायरमेंट नहीं है, ना ही किसी pc की और ना ही किसी आईक्लाउड सर्विस की। तो आपको बताऊंगा आप फ़ोन टू फ़ोन इसे कैसे कर सकते हो। तो बहुत ईजी तरीके हैं, मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से करना है। सबसे पहले आप देखो कि यहाँ पर मेरे कॉन्टैक्ट्स में कितने कॉन्टैक्ट्स हैं। अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँ सबको तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे टोटल 812 कॉन्टैक्ट्स हैं जो मैंने सेलेक्ट किए हैं। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ पे iphone की, तो यहाँ पर अगर मैं देखो कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पाँच छः कॉन्टैक्ट्स ही हैं। तो यहाँ आपको बताऊँगा किस तरीके से इन कॉन्टैक्ट्स को दूसरे फ़ोन में सेंड करना है। तो यहाँ पर सिंपली आपको अपने कॉन्टैक्ट्स की वीसीएफ फाइल क्रिएट कर लेनी है। सिंपली आप लोगों को मैनेज कॉन्टैक्ट्स में जाना है एंड यहाँ पे एक्सपोर्ट करोगे तो आपको इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है। आपको हर एक फ़ोन में इस तरीके से ही होगा। तो आपकी एक वीसीएफ फाइल बन जाएगी आपके इंटरनल स्टोरेज में। तो जैसे आपकी ये फाइल बन जाएगी, सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करनी है फाइल्स एंड ये हमारी फाइल बन चुकी है, नाम आ चुका है। सिंपली इसको ओके करेंगे यहाँ पर एंड ओके करने के बाद आपकी जो फाइल है वो इंटरनल स्टोरेज में मिलेगी आपको। अगर आप लोगों को डायरेक्टली यहाँ पर जो फाइल है वो यहाँ पर नहीं मिल रही है तो आप सर्च भी कर सकते हो। आप ये सर्च कर लो, कॉन्टैक्ट्स लिख के सर्च करोगे तो आपकी फाइल आपको मिल जाएगी। तो सिंपली कॉन्टैक्ट्स लिख के सर्च करा एंड यहाँ पे देखो फाइल मुझे मिल गई है, contact zero zero two. Simply मैं इसको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करूँगा एंड यहाँ पे शेयर पे क्लिक करूँगा। अब आपको यहाँ पर ना बहुत सारे मेथड्स मिल जाएंगे, इससे आप शेयर कर सकते हो फाइल को। वेल, मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ आपको व्हाट्सएप के मेथड से। जैसे मान लो कि कुछ लोग क्या होता है, आपने iphone में ऑलरेडी व्हाट्सएप को इंस्टॉल कर लेते हैं एंड ऑलमोस्ट सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो व्हाट्सएप पे भेजते हैं। तो यहाँ पर क्या आपको डायरेक्टली यहाँ से सेंड नहीं करना, इस शेयर वाले बटन से सेंड नहीं करना आपको। सिंपल सा क्या करोगे, अगर यहाँ पे क्लिक करोगे आप लोग तो यहाँ पे एरर दिखाएगा आप लोगों को इस तरीके से कि फॉर्मेट यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। आप लोगों को सिंपली व्हाट्सएप ओपन करना है एंड उस कॉन्टैक्ट को यहाँ पे ओपन कर लेना है। सिंपली मान लो अगर मैं इसकी चैट ओपन कर लेता हूँ डायरेक्टली एंड आपको दिखाऊँ किस तरीके से काम कर रहा है। तो यहाँ पर क्या है, मैं इसकी ओपन करता हूँ एंड यहाँ पर सिंपली प्लस पे क्लिक करूँगा एंड आपको डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे browse other documents and simply यहाँ पे कॉन्टैक्ट की फाइल मुझे मिल जाएगी। सिंपली मैं क्लिक करूँगा इस तरीके से एंड यहाँ पे सेंड करूँगा। तो ये चीज़ें बहुत सारे लोगों ने सेंड कर रखी होंगी पहले, उनको आता भी होगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, आपको सेव करने का तरीका अलग है। सिंपली क्लिक करोगे यहाँ पर, क्लिक करने के बाद आपको एक ही कॉन्टैक्ट दिखाएगा। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन आती है कि हमें सिर्फ एक कॉन्टैक्ट दिखा रहा है, हमें सारे चाहिए थे लेकिन यहाँ पे एक ही दिखा रहा है। आप लोगों को यहाँ पर इसके नाम पे यहाँ पर एरो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट जीरो जीरो टू के साइड में, यहाँ पे क्लिक करोगे आपको सिंपली यहाँ पे कॉन्टैक्ट पे एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट्स का। तो यहाँ पर आप स्लाइड करो, ये देखो कॉन्टैक्ट की एप्लीकेशन आ गई। सिंपली क्लिक करो इसको एंड आपके सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे सिर्फ मुझे 711 कॉन्टैक्ट दिखा रहा है क्योंकि कुछ कॉन्टैक्ट्स मैंने डुप्लीकेट थे, कुछ में नाम नहीं सेव था एंड इस तरीके से ये यहाँ पे 711 दिखा रहा है ऑलमोस्ट काट पीट के। तो यहाँ पे सिंपली आपको सेव करना है। सेव करने के बाद आपके जो कॉन्टैक्ट हैं वो यहाँ पे सेव हो जाएंगे आपकी एप्लीकेशन में, मतलब कि आपके कॉन्टैक्ट वाले एप्लीकेशन में यहाँ पर सारे कॉन्टैक्ट सेव हो जाएंगे। अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ, और इसको ओपन कर लेते हैं कॉन्टैक्ट्स को। देखो यहाँ पे सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ रहे हैं एंड ऑलमोस्ट अगर मैं यहाँ पे हैश पे क्लिक करूँ ऑलमोस्ट नीचे की तरफ चला जाए तो यहाँ पे सात सौ सोलह कॉन्टैक्ट आ रहे हैं। सात सौ ग्यारह मैंने इंपोर्ट किए हैं, पाँच पहले के थे, तो सात सौ सोलह कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। अब इस तरीके से आप इसे कर सकते हो अपने फ़ोन में सेंड iphone में। तो ये एक पहला मेथड हो गया। सेकंड अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि कुछ लोग क्या होता है व्हाट्सएप इंस्टॉल नहीं करते पहले से ही, तो वो लोग कैसे करेंगे? आप लोगों को सिंपली क्या करना है, इंटरनल स्टोरेज में जाना है, आप लोगों को यहाँ पर इस फाइल को सर्च कर लेना है। तो मैं सर्च कर लेता हूँ अगेन एंड कॉन्टैक्ट्स, तो यहाँ पर से सर्च कर लेता हूँ एंड यहाँ पे फाइल जो है मुझे मिल चुकी है। देखो सिंपली क्या करूँगा, शेयर करूँगा। शेयर करने के बाद आपको यहाँ पे क्विक शेयर का ऑप्शन मिलता है, बहुत सारे फ़ोन्स में आता है ये चीज़। एंड सिंपली आपको क्यूआर कोड वाले मेथड पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा। आप लोगों को iphone का कैमरा ओपन करना है, सिंपली ओपन करो एंड इसको स्कैन कर लो। स्कैन करने के बाद एक लिंक आएगा यहाँ पर, सिंपली इस पर क्लिक कर दो एंड क्लिक करने के बाद आपके सामने फाइल आ जाएगी आपकी जो वी सी एफ फाइल है। सिंपली डाउनलोड कर लो इसको। डाउनलोड करने के बाद क्या होगा, आपकी फाइल डायरेक्टली यहाँ पे ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पे सिंपली अगेन यहाँ पर शेयर पे क्लिक करना है एंड आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखो कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन मिल गया आपको, सिंपली क्लिक करो एंड आपके सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ चुके हैं। तो मैं इसको यहाँ पे सेव नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कॉन्टैक्ट जो है मैंने डबल डबल हो जाएंगे एंड सारे यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो इसको मैं सेव नहीं कर रहा हूँ। एंड इन दो तरीकों से आप लोग बिना किसी मेथड के, मतलब किसी बिना किसी एप्लीकेशन के या फिर क्लाउड सेटिंग वगैरह के इसे सेंड कर सकते हो एंड फ्री है, आप लोग इसे यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं मिलेगा। Thank you, thank you watching my video.